दोस्तों कभी आपने सोचा है कि हर्बलाइक न्यूटिशन के यूज करने के बाद हम पहले के कंपेर में बहुत ज़्यादा एक्टिव एंड फिट क्यूं हो जाते हैं हलाकि हम इस न्यूटिशन का यूज अपने वेट को मैनेज करने के लिए जनरली करते हैं ज्यादा तर हमारा परपस वेट लॉस या फिर वेट गेन करना होता है लेकिन जैसे ही हम न्यूटिशन के यूजर बनते हैं हम देखते हैं कि हम पहले के कंपेर में बहुत ज़्यादा डे बाई डे बहतर होते चले जाते हैं तो आपने कभी इसकी पीछे के लॉजिक को समझने की कुशिश करी है मैं आज की इस वीडियो में पूरा डेटेल से आपको इस पॉइंट के बारे में बताने वाला हूँ की इस नूटिशन के यूज से हम सर के बालों से लेकर के पैर के नेज तक की होल बाड़ी हमारी बेहतर क्यों हो जाती है और साथ ही साथ ये cellular nutrition क्या है इसके बारे में हम इस वीडियो में detail से बात करने वाले हैं तो आपसे मेरी request है कि बिना skip किये इस वीडियो को भी start to end आपूरा जरूर देखेगा क्योंकि एक बहुत ही important जानकारी इसमें आपको मिलने वाली है तो ज्यादा समय नहीं लेते हुए guys हमेशा यहाँ पर आपको मिलते हैं तो guys आपको herbal life nutrition को समझने के लिए cellular या फिर body में cell function का क्या use है उसका क्या roll है इसको अगर आप बहुत अच्छे से समझ लेंगे तो मैं समझता हूँ कि आपको बहुत ही आराम से यह समझ में आ जाएगा कि इस nutrition की use की वज़े से हम day by day क्य हमारे अंदर क्या change हो सकता है तो guys मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारी body यानि एक इंसान का शरीर लाखों करोडों cell से मिलकर के बना है यानि हमारी body का सबसे चोटा part जो है वो एक cell ही है और बहुत सारे cells मिलकर के हमारे tissues बनाते हैं और बहुत धेर सारे tissues मिलकर के हमारे body body के organs को generate करते हैं और बहुत धेर सारे organs मिलकर के एक इंसान का शरीर यानि हमारी body तयार होती है तो जैसा कि guys अभी आप समझ गया होंगे कि हमारी body का सबसे चोटा जो part है वो cell है हम उतने ही ज्यादा strong या फिर उतने ही ज्यादा weak हो सकते हैं जितने strong हमारे body के cell होंगे या फ हमें जरूरत है अपने body के एक एक cells को बहतर करना अब आप सुच रहे होंगे कि इतना ज्यादा ना तो हमारे पास time है ना तो हमारे पास इतनी information है कि हम अपने cells को कैसे active रखें तो यहां पे आपको बहुत ज्यादा puzzle होने की जरूरत नहीं है आपको बहुत ज्यादा एक एक cell पर यह काम करता है अगर आप इसको एक example के form में समझना चाहते हैं तो आप यह समझते हैं कि अगर एक कोई घर है उस घर को आपको मजबूत बनाना है तो सबसे ज्यादा आपको घर की नीव को strong करने की जरूरत है जितनी बहतर जितनी strong आपकी नीव होगी उतनी बह को मेंटेन करने का काम करती हैं उसी तरह से हमारी बॉड़ी के cells होते हैं और हमारी बॉड़ी के cells को बहतर और स्टॉंग करने में आपके हर्परलाइफ न्यूटिशन का बहुत ही बड़ा और इंपॉर्टेंट रोल है इसी वज़े से इस न्यूटिशन को cellular nutrition कहा जाता है एक cellular nutrition है तो आई होग कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको cellular nutrition के बारे में बहुत बहतर तरीक्ते से पता चल गया होगा और साथी साथ आपको ये भी पता चल गया होगा कि हर्परलाइफ न्यूटिशन एक cellular nutrition है और हम जितने ज्यादा दिनों तक कि अपने आपको बहत और active रखना चाहते हैं एक medicine free life को इंज्या करना चाहते हैं तो हमें अपने cells को strong रखने की जरूरत है यानि हमारी body को regular format में nutrition की जरूरत है जितना हो सके हमें nutrition का use regular form में करते रहना चाहिए तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो आ करता हूं गाइज अपने नए वीडियो में एक नए information के साथ तब तक की लिए take care and bye bye